इतना अच्छा नोस निकला है गार्डन में बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है मानसून सीजन में ज्यादा से ज्यादा फूल के लिए इसको अच्छी केर से फूल ज्यादा आ सकते हैं इस फ्रेंड्स पूत अच्छी पिस्ट ग्रोथ हुई है भेंडी टमातर की फ्रेंड्स और यह नाइनो प्लाक है और यह बहुत खुब्सूरत यह जडा प्लैंट है अच्छी ग्रोथ हुई है और यह मैने रहन लीली बीज बोया था अब लगा है ये पिंग कलर रेन लेली है और ये एलो शेड मनी प्लैंट है मैंने फ्रेंट के हाँ लेका कर लगाया था बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है पुरे दो महा लग वे हैं इसको इतना ग्रोथ होने के लिए प्रेंट के लिए ये ये एलो मनी प्लैंट है और ये क्रीम और ये क्रीम कलर की मनी प्लैंट है बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है देख सकते हैं और ये किस्तमनियम है अभी इस पर बहुत से काल्या आ रहे हैं और ये मैंने इसकी क्रोंप्लैंट कर दिये हैं बहुत सारे ज्यादा फुल पाने के लिए और ये तुलसी है मैंने क्रिस्तमनियम बहुत ज्यादा फुल के लिए इसकी कॉंप्लैंट पूरे प्रोंप्लैंट कर दिया है इसके लिए दो-दो कॉंप्लें लग रहे हैं हर ये को बहुत सारे प्लैंट्स लगाई हूं इस बार बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है मानसून पर ये देखिए प्रुनियम कर देने से हर ये पर दो या तीन चार कॉंप्लें लगे हैं गर्डन में कोलियस तो बहुत सारा लगा है कटिंग से लगाने अच्छी ग्रोथ हो रही है ये तो अलू लगाई थी मैंने अलू के प्लैंट्स हैं ये तो पत्थर चटा प्लैंट्स है इसको अभी रिपोटिंग करना है प्लैंट्स पॉट्ट बें ऐसा प्लास्टिक में लगाई थी फिर भी अच्छी ग्रोथ हो रही है ये बैगन का प्लैंट तो बहुत सारे बैगन बहुत दिन सी हार्वेस्ट कर रही हूं फिर भी लगा है द्वे निकाल कर दूसरे प्लैंट लगाने के लिए देख रही हूं फिर भी इतने सारे बैगन लगे हैं बहुत अच हर 15 डेस में बैगन लगते हैं और इधर भी फूल लगे हैं और बैगन डोनों भी लगे हैं और मैंने इसमें भेंडी बोया है और ये मेरा पुदीना है अच्छा ग्रोथ हो रही है और ये बहुत अच्छा इसका कलर है से बहुत सारे फूल लगे हैं आज तो गर्डन में बहुत कलर कलर से गुलाप के फूल लगे हैं और मेरे गर्डन पर पतिंगाओं भी आकर बैट गया है इसको निकाल कर अभी फेकना है बहुत डरवना है ये पतिंगा फ्रेंड्स अच्छा लगे तो लाइक और जो नए हैं सब्सक्रेब करते हैं और फ्रेंड्स प्रेंड्स